TikTok vs YouTube, YouTube vs TikTok, TikTok vs YouTube क्या है, TikTok vs YouTube क्यों हो रहा है, क्या आप जानना चाते हैं, YouTube vs TikTok क्यों हो रहा है, अगर हाँ, तो यह वीडियो आपके लिए है, Hello everyone, my name is Harjistoghi and I am the founder of Digital Harjistoghi, learn how you can grow your business online, so let's get started, अब बात करते हैं, TikTok vs YouTube के बारे में, YouTube vs TikTok होना चाहिए, या नहीं होना चाहिए, अगर TikTok vs YouTube होना चाहिए, तो क्यों होना चाहिए, तो मैं आपको आदू, TikTok vs YouTube जो है, वो हम compare कर सकते हैं, TikTok vs YouTube को या YouTube vs TikTok को इन basic differences में, तो अब मेरा पहला difference है, YouTube vs TikTok में existence, तो हमें इनके difference करने के लिए हम इनके existence पर जाना पड़ेगा, अब बात करते हैं, YouTube के existence के बारे में, तो मैं आपको बता दूँ, जो YouTube है, YouTube को existence करे वे, 13 years हो चुके हैं, और TikTok को existence करे वे, अभी 3 years ही हुए हैं, अब another most important difference in YouTube vs TikTok is size, अब मैं आपको बात करता हूँ कि जो YouTube है, YouTube पे अभी around 27 करोड active users हैं, इस बासे सूचिए, YouTube कितना ज़्यादा बूम कर रहा है इंडस्ट्री में, और अगर बात करें TikTok की, तो TikTok में अभी 3 करोड active users हैं, इस बासे सूचिए, TikTok को अभी existence में आये हुए, केव short video के platform में, another most important point in difference between YouTube and TikTok is platform, अब मैं आपको से बात करता हूँ, देखिए, YouTube जो है, वो platform है, longer videos के लिए, अगर किसी को भी longer videos post करनी है, या longer videos में वो interest सकता है, तो उसके लिए YouTube सच्छे बड़िया platform है, अगर बात करें TikTok की, तो TikTok पे आप short video platform है, TikTok पे आप छोटी video upload कर सकते हैं, अराउंड one minute तक के लिए, और उस video को आप अच्छे से enjoy कर सकते हैं, जिस भी जनने के पास time नहीं है, वो उस video को अच्छे से enjoy कर सकते हैं, वो उस video को अच्छे से enjoy कर सकते हैं, क्योंकि TikTok पे जो audience retention रहती है, काफि अच्छी रहती है, क्योंकि वो short video platform है, search engine से मेरा मतलब यह ह यह आपको पता ही होगा, जो YouTube है, वो पूरे world में second largest search engine है, इस बाथ से सोची YouTube कितना ज़्यादा powerful है, ज्योंकि वो search engine है YouTube, और वो second largest search engine है, इस बाथ सोची YouTube कितना ज़्यादा boom कर रहा है, अगर बात करते टुक के, तो TikTok जो इन नहीं है, इस बाथ सोची है, इस points हैं, यूट यूट्यूब को compare कर सकते हैं यूट्यूब जो हो सर्च इंजनिक नहीं है डारेक्टली अनिंग अब मैं आपको आदू यूट्यूब के थुरू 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 यूट्यूब के आपनी वीडियो को मॉनेटाइजर के अन्मनी कर सकते हैं और टिक टॉक के अगर बात करने टिक टॉक पर अभी भी कोई डायरेक्ली मॉनेटाइजेशन पोग्राम नहीं है टिक टॉक के दुबरा अनादर मोस्ट इंपोरेंट पॉइंड इस अगर कोई भी कंते क्रेटिव करनी है तो यूटीब के लिए बेस्ट पॉर्सक्राइशन, अगर बात करें कोई बिद्व स्कते वीडियो को जो भी content consumers है उनके बास कितना time है अगर उनके बास ज्यादा time है content consume करने के लिए तो YouTube उनके लिए bad platform है क्योंकि YouTube पर आप longer videos देखकर बार की इसी चीजियों को समझ सकते हैं अगर बात करें TikTok की जो भी content consumers है उनको अगर उनके बास time duration कम है तो TikTok उनके लिए best platform है जो कि वो कम time span में ज्यादा content consume कर सकते हैं तो यार अब बात करते हैं सबसे ज्यादा most important point की जो की है hard work अब मैं आपको आदू कि जो TikTok versus YouTuber दोनों ही काफी ज्यादा hard work करते हैं hard work दोनों में ही है TikTok वाले भी काफी hard work करते हैं तो इस बात से आप सोचिए कि TikTok और YouTube दोनों ही काफी अच्छे platform है अपने अपने domains में अपने अपने areas में तो हमें उनको comparatively compare नहीं करना चाहिए जो मैंने आपको compare रहे points बता है वो basic differences है अगर actual sense में बात करेंगे तो उसको compare हमें नहीं करना चाहिए टिक टॉक और YouTube से क्योंकि YouTube एक काफी बड़ा platform है TikTok भी बड़ा platform है वो shorter videos में count कर जाता है उसकी duration and YouTube की longer videos में count कर जाता है इसलिए ही Google ने YouTube Shorts launch करने वाला है Google अगर YouTube Shorts वरसे TikTok हो तो काफी मज़ा है तो आपको यादू हम data marketing related videos बनाते रहते हैं अगर आपने हमारी Google Mastery Course की videos नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं आई बेटरिन में link लगा दूँगा डिस्क्रिप्शन वाक्स में लिंक देदूँगा अगर आप free में data marketing सीखना चाहते हैं actual sense में तो ये videos आपके लिए हैं आप playlist section में जाकर